हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग नेचर को। और अगर इनको फिंगर्स को देखा जाए तो फिंगर्स यहाँ पर काफी थिक हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके भीतर रहने वाला है। आप देख सकते हैं थिकनेस यहाँ से काफी थिकनेस है और उसके साथ साथ काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं, यह जो रेखाएं हैं जो आपको लगभग इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही होंगी। इस तरह की रेखाएं, खड़ी रेखाएं फिंगर्स के ऊपर होना काफी अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति फ्रेंडली नेचर के होते हैं, काफी अच्छे स्वभाव के होते हैं जिनके हथेली पर इस तरह की खड़ी रेखाएं मौजूद हों। ओवरऑल अगर देखा जाए तो फिंगर्स मीडियम लेंथ में है, बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है। शनि फिंगर को देखा जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट है, अच्छी लेंथ है, जिसकी वजह से हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी। लेकिन बृहस्पति फिंगर यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई, और अगर इन बृहस्पति फिंगर को हम यहाँ पर कंपेयर करते हैं इनकी सूर्य फिंगर से, तो इससे थोड़ी सी शॉर्ट नजर आ रही है, जिसकी वजह से फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी कमी रहती है और इवन लीडरशिप क्वालिटीज में भी थोड़ी सी वीकनेस रहने के चांसेस रहते हैं अगर बृहस्पति फिंगर शॉर्ट हो। ऐसे व्यक्ति को फैमिली से दूर रहना पड़ सकता है स्टडीज के सिलसिले में या जॉब के सिलसिले में, तो इस तरह के चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं। और अगर देखा जाए इनकी सूर्य फिंगर को, तो सूर्य फिंगर की लेंथ यहाँ पर अच्छी नजर आ रही है, जिसकी वजह से क्रिएटिविटी काफी अच्छी इनके भीतर रहने वाली है। सोशल सर्कल भी व्यक्ति का काफी अच्छा होता है जिनकी सूर्य फिंगर की लेंथ अच्छी हो। और आगे आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की जो लेंथ है सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँच रही है, लेकिन मरकरी फिंगर यहाँ पर लो सेट होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से व्यक्ति का स्वभाव थोड़ा सा शाई रह सकता है। जल्दी ओपन अप होने में ऐसे व्यक्ति को थोड़ी सी मुश्किल आती है। अदरवाइज फिंगर की लेंथ को अगर देखा जाए तो अच्छी लेंथ है, लो सेट होने की वजह से थोड़ा सा नीचे दिखाई दे रही है ये फिंगर। अदरवाइज कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी अच्छे रहने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को और इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है।
जिसमें आप देख सकते हैं सिर्फ इनका मरकरी माउंट ही थोड़ा सा लो सेटअप, जबकि बाकी के सभी माउंट्स यहाँ पर काफी अच्छी पोजीशन में नजर आ रहे हैं। हमने देखा था इनकी जो बृहस्पति फिंगर है थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही थी, लेकिन उस सभी कमियों को यहाँ पर यह बृहस्पति माउंट पूरा कर रहा है, क्योंकि एक उभरा हुआ माउंट है और इसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ। यही एक माउंट है जिसके ऊपर क्रॉस का चिन्ह बनना सबसे शुभ माना जाता है। इनिशियल लेवल पर इस क्रॉस की वजह से थोड़ी सी दिक्कतें मैरिड लाइफ में हो सकती हैं, लेकिन आगे चलकर यह क्रॉस काफी अच्छे प्रभाव देता है। इस तरह का क्रॉस होने से व्यक्ति के पास धन की कमी नहीं होती और मैरिड लाइफ को प्रोटेक्ट करने में भी यह क्रॉस काफी हेल्प करता है। और ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा स्पिरिचुअल भी होते हैं। स्पिरिचुअलिटी के साथ साथ ऐसे व्यक्ति लॉयल एंड ऑनेस्ट टाइप की पर्सनैलिटी भी रखते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अपवर्ड जाने वाली रेखाएं इनके यहाँ पर मौजूद हैं, जिन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। और इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस होने की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस को भी यह एंजॉय कर पाएंगे। ओवरऑल देखा जाए तो बृहस्पति फिंगर बेशक थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन बृहस्पति माउंट यहाँ पर काफी अच्छे प्रभाव देने वाला और काफी शुभ माउंट नजर आ रहा है। तो चलिए आगे देखते हैं शनि माउंट को। तो शनि माउंट यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ, जिसकी वजह से लाइफ में थोड़ी मेहनत ज्यादा रहेगी, हार्डवर्क ज्यादा रहेगा, लेकिन इनको उस हार्डवर्क के रिवार्ड्स भी मिलेंगे, क्योंकि इनकी जो भाग्य रेखा वो काफी अच्छी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ चंद्र एरिया के पास से शुरू होती हुई भाग्य रेखा, लगभग यहाँ से चलने वाली भाग्य रेखा और यहाँ पर 35 और 36 के आसपास की एज में थोड़ा शिफ्ट लेती हुई। तो जिस भी एज में इस तरह से थोड़ी शिफ्टिंग हो रेखा में, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, उस एज में थोड़ी सी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स व्यक्ति को आ सकती हैं, किसी न किसी प्रकार का चेंज आता है लाइफ में, फाइनेंशियल चेंज हो सकता है, प्रोफेशन में चेंज हो सकता है, तो वो यहाँ पर नजर आ रहा है। लेकिन अगर आगर आगे देखा जाए तो काफी अच्छी रेखा है यह, और ऊपर चलकर तो यहाँ पर 2 से 3 रेखाएं अपवर्ड जाती हुई नजर आ रही हैं, जो यहाँ पर ओल्ड एज को इंडिकेट करती हैं। एक से ज्यादा रेखाएं ओल्ड एज में नजर आना और ऐसी खड़ी रेखाएं शनि माउंट के ऊपर इंडिकेट करती हैं कि मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम, तो आगे चलकर काफी अच्छी इनकम इनकी हो सकती है। और इवन थोड़ी स्ट्रगल तो रहेगी, क्योंकि जो इनकी भाग्य रेखा है वो कुछ डिस्टर्ब भी हो रही है, कुछ स्ट्रेस लाइंस की वजह से। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ हल्की स्ट्रेस लाइंस हैं और इवन यहाँ पर एक क्रॉस बनता हुआ इनकी भाग्य रेखा से ही। इस तरह का क्रॉस जिसको Mystic Cross का नाम भी देते हैं, जो इन दोनों रेखाओं के बीच में बनता है, यह एक तरह से इंडिकेट करता है सिक्स सेंस को। ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस काफी अच्छी होती है और ऐसे व्यक्ति आने वाली जो घटनाएं हैं, चाहे वो कोई भी अच्छी घटना है, शुभ है या अशुभ है, उनको पहले से ही भांप लेते हैं जिनके हाथ में ऐसा क्रॉस हो। और ऐसे व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है मिस्टिक साइंसेस में, ऑकल्ट साइंसेस में। जैसे ऑकल्ट साइंसेस में ज्योतिष आ जाता है, palmistry है, टैरो कार्ड रीडिंग है, या ऐसी बहुत सारी चीज़ें, ऐसी विद्याएँ हैं जिनको ऑकल्ट साइंसेस कहा जाता है। ऐसी चीज़ों में भी ऐसे व्यक्ति का रुझान रह सकता है। और आप देख सकते हैं आगे इनके जो सूर्य माउंट है, सूर्य माउंट यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं यह एरिया बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है और यहाँ पर एक सूर्य रेखा, स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नजर नहीं आ रही मुझे, एक से ज्यादा रेखाएँ हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखाएँ, एक तो यह सूर्य रेखा के साथ चलने वाली लाइन और दूसरी यह और तीसरी रेखा यहाँ पर आपको नजर आएगी। एक से ज्यादा रेखाएँ इस माउंट के ऊपर होना व्यक्ति को थोड़ा कंफ्यूज रख सकती हैं। ऐसे व्यक्ति करियर के चुनाव में भी थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं क्योंकि क्रिएटिविटी काफी ज्यादा हो जाती है और डाइवर्सिफाइड हो जाती है। एक से ज्यादा तरह की क्रिएटिविटीज इनके भीतर रहने के चांसेस रहेंगे इस तरह की रेखाएँ होने की वजह से, और उसी वजह से इनको चुनाव करने में भी थोड़ी सी दिक्कत आएगी कि किस चीज को लेकर, किस तरह की अपनी कला को लेकर आगे बढ़ना है, कौन सी खूबी को इन्हें फ्लरिश करना है, इस चीज की दिक्कत व्यक्ति को रह सकती है। अदरवाइज ओल्ड एज में चलकर सोशल सर्कल इनका काफी अच्छा रहेगा क्योंकि इनकी जो सूर्य रेखा है उसकी लंबाई भी हमने देखा काफी अच्छी है, तो सोशल सर्कल और फेम जो है इन्हें ओल्ड एज में चलकर काफी ज्यादा मिल सकता है। और आप देख सकते हैं मरकरी माउंट को, तो मरकरी माउंट के बारे में ऑलरेडी बता ही चुका हूं, यहाँ से लो सेट हो रहा है, नीचे की तरफ जब सेट होती है फिंगर तो उस माउंट को स्पेस कम मिलती है और जो माउंट स्पेस में कम होता है वो थोड़ा सा वीक कहलाता है। तो यहाँ पर यह माउंट लो सेट जरूर है जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रहेगी, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर खड़ी रेखाएँ नजर आ रही हैं जो इस माउंट के लिए काफी शुभ मानी जाती हैं। आप देख सकते हैं ऐसी खड़ी रेखाएँ, एक से ज्यादा रेखाएँ यहाँ पर होना काफी अच्छा माना जाता है। और ऐसा व्यक्ति सिंपैथेटिक नेचर का होता है, दूसरों की हेल्प करने वाला, हेल्पफुल नेचर का होता है, जिसके भी इस माउंट के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएँ हों। और यह रेखाएँ व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को तो स्ट्रेंथ देती ही हैं, साथ ही साथ व्यक्ति को काफी अच्छी हीलिंग कैपेसिटीज भी देती हैं, दूसरों की हेल्प करने वाली नेचर। और इस रेखाओं की वजह से व्यक्ति दूसरों को अपनी सलाह से या अपने कर्मों से दूसरों की हेल्प कर सकता है। और उसके अलावा आप यहाँ पर देखें तो मरकरी लाइन बहुत ज्यादा लंबी नहीं है लेकिन मौजूद है, और एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल भी यहाँ पर नहीं बन पा रहा क्योंकि मरकरी लाइन जो है आगे चलकर कुछ इस तरह की शेप में चलती हुई, और एक बहुत लंबी मरकरी लाइन इसको मैं यहाँ पर नहीं कहूंगा। और अगर मनी ट्रायंगल कंप्लीट बंद ना हो रहा हो तो व्यक्ति को पैसे को रोक कर रख पाने में थोड़ी सी दिक्कतें जरूर आती हैं लाइफ में।
अब देख सकते हैं यहाँ पर यह जो लाइन है मनी ट्रायंगल बनाने वाली, जिसको हम भाग्य रेखा कहते हैं, कंप्लीट यहाँ तक पहुँचती हुई और इस साइड से चलने वाली रेखा को माइंड लाइन कहा जाता है और नीचे से ऊपर की तरफ चलने वाली रेखा को कहा जाता है मरकरी लाइन। और यह लाइन यहाँ पर आकर रुक रही है, जिस वजह से मनी ट्रायंगल आपको नजर आ रहा होगा यहाँ से इस एरिया से थोड़ा सा खुला हुआ है, जो यहाँ पर इंडिकेट करता है कि जो धन है उसके एक्सपेंसेस इनकी लाइफ में ज्यादा रहेंगे, इनकम भी अच्छी रहेगी लेकिन खर्चे भी उसी अकॉर्डिंग काफी ज्यादा रह सकते हैं। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन काफी अच्छे कर्व में है, लेकिन बहुत सारी ब्रांचेस इस रेखा के नीचे की तरफ चलती हुई नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की शेप इनकी हार्ट लाइन की जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी केयरिंग टाइप की नेचर को, थोड़ी इमोशनल नेचर को भी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह की रेखाएं नीचे की तरफ चलने वाली मल्टीपल लाइंस इनकी हार्ट लाइन के ऊपर नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाएं व्यक्ति को ओवर इमोशनल तो बनाती ही हैं, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति को इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी लंबी है और कुछ इस तरह की एक स्ट्रॉन्ग रेखा जो यहाँ से थोड़ा सा डाउनवर्ड चलती हुई और एक लंबाई में काफी शार्प मेमोरी को इंडिकेट करती हुई और इसी में निकलकर ब्रांचेस का ऊपर की तरफ चलना, जैसे यहाँ से एक ब्रांच ऊपर की तरफ चल रही है, यह व्यक्ति को काफी क्लेवर बनाती हैं। और माइंड की लाइन काफी शार्प है, काफी लंबी है, जिस वजह से शार्प माइंड रहेगा इनका। लेकिन कुछ रेखाएं इस रेखा को काट रही हैं, जैसे यह रेखाएं हैं, यह तनाव देने वाली रेखाएं भी कहलाती हैं, स्ट्रेस लाइंस जिसको हम कहते हैं। तो इस तरह की स्ट्रेस लाइंस भी यहाँ पर नजर आ रही हैं। ओवरऑल कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर माइंड की लाइन से नजर नहीं आ रही। आगे देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को, तो लाइफ लाइन काफी अच्छी लंबाई में है, यो 80 प्लस की एज को शो कर रही है। आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर कुछ इस तरह की इनकी लाइन ऑफ लाइफ। और आप देख सकते हैं लगभग यहां तक बहुत स्ट्रांग लाइन है, 80 प्लस की एज रहेगी। लेकिन बीच में कुछ इस तरह की रेखाएं जो इनकी लाइफ लाइन को डिस्टर्ब करती हुई, यह कुछ हेल्थ इश्यूज को भी इंडिकेट करती हैं, क्योंकि जब भी लाइफ लाइन रही हो या कोई लाइन आकर अंदर से कोई रेखा जो शुक्र माउंट है उस तरफ से आकर कोई रेखा इसको काट जाए या टच करे तो वह स्ट्रेस लाइंस कहलाती हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की स्ट्रेस लाइंस हैं, लेकिन जो रेखाएं क्रॉस कर रही हैं वो थोड़ा सा ज्यादा प्रभाव डालती हैं। लेकिन जो सिर्फ टच, जैसे यह रेखा टच कर रही है सिर्फ, ऐसी रेखाएं बहुत ज्यादा प्रभावशाली नहीं होती। लेकिन ऑन एंड ऑफ यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम्स, थोड़ा सा स्ट्रेस इनकी लाइफ में रहने वाला है। लेकिन लाइफ की लाइन जो है काफी अच्छी लंबाई में, जिस वजह से इनकी एज जो है काफी अच्छी रहने वाली है। आगे बात करते हैं शुक्र माउंट की। शुक्र माउंट के ऊपर आप देख सकते हैं काफी सारी वरी लाइंस जो फैमिली की तरफ से मिलने वाली वरीज को इंडिकेट करती हैं। तो काफी वरीज रह सकती है, मैरिड लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंसेज आने के चांसेस रहते हैं इस तरह की रेखाएं होने की वजह से। अदरवाइज शुक्र माउंट यहाँ पर उभरा हुआ है, जिस वजह से हर तरह की सुख सुविधाएं, लग्जरीज इन्हें लाइफ में मिलने वाली हैं और शुक्र माउंट के जो प्रभाव है वो रहेंगे, थोड़ी सी कामुकता इनके अंदर अधिक रह सकती है। और चंद्र माउंट को अगर देखा जाए तो काफी अच्छा चंद्र माउंट है, जिस वजह से स्टेबल माइंड रहेगा, कोई भी मेजर प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर चंद्र माउंट से नजर नहीं आ रही। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।